हम एक ब्लैक होल के असर को सिर्फ देख सकते हैं, या तो ये अंतरिक्ष में भटकता रहता है, या फिर घूमते तारों के बीच में ये अद्रश्य हो जाता है। हम उन चरणू की जांच कर रहे हैं, जब मैटर इन ब्लैक होल में खिचा चला जाता है, और उनके आसपास की जगहे रोशन हो जाती है। बहुत रोशनी देखने को मिलती है। हो तो इसका मतलब होगा कि हम बहुत सारे ब्लैक होल का पता लगा सकते हैं। अभी हम करीब 300 ब्लैक होल के बारे में जानते हैं। अगर हम धस्ती पर पेड़ पौधों की उत्पति समझना चाहें तो शायद हम 300 सबसे बड़े रेड़ वुड पेड देखने में सक्षम होंगे। 300 सबसे बड़े रेड़ वुड पेड निश्चे तौर पर शोध करने के लिए बहत दिल्चस्प चीज होंगे। हम उनके विकास के चरण देखते हैं लेकिन इन लंबे चरणों में समय लगता है। इनका जव्यमान दोगुना होने और असल में मजबूती से बढ़ने के लिए इसमें कुछ लाख साल लगेंगे। हम बिक बैंक के 70 करोड साल बाद ही ऐसे बहुत बड़े ब्लैक होल का अवलोकन कर सकते हैं जिनका आकार एक अरब सूरज के बराबर हो। इतने समय बाद ही उनका आकार इतना बड़ा हो पाएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि इससे हमें चौकाने वाले नतीजे मिलेंगे, भले ये ब्लैक होल से मिले या इनकी शुरुवात होने की प्रक्रिया से। मुझे नहीं पता ये जवाब कहां से मिलेंगे लेकिन मैं इससे खुश हूँ। निश्चे तौर पर जेम्स वेब हमें बिग बैंग और ब्लैक होल के करीब ले जाएगा। हर कोई जानना चाहता है कि हमारी उत्पत्य कैसे हुई और हम भी ब्रह्मान की उत्पत्य के इसी दिल्चस्प एतियास और इसके सवालों का जवाब खोजने की कोशिश कर रहे हैं।